Hello art lover, this is Satish Singh and welcome back to another video. तो जैसे कि हम लोग Watercolor की सीरीज़ की तरफ जा रहे हैं, तो आज हम लोग का तीसरा लेसन है। तो चलिए इस सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं। तो Watercolor करने के लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है? बहुत सारे लोग कहेंगे कि इसमें Watercolor ज़रूरी है, पेपर ज़रूरी है, ब्रश ज़रूरी है, लेकिन ये तो बात का चीज़ है। लेकिन उससे पहले भी हमें दो चीज़ों पर मास्टरी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर दो चीज़ में मास्टरी नहीं कर पाए तो हमें Watercolor करने में थोड़ा सा डिफिकल्टी फेस करना पड़ सकता है। तो जैसे कि हम लोग कोई भी मीडियम से काम करते हैं तो उसके बेसिक्स को, उसके फंडामेंटल लेवल की चीज़ों को समझना ज़रूरी है। उसी तरह से Watercolor में भी हमें जो फंडामेंटल बेस लेवल की चीज़ें हैं उसको समझना ज़रूरी है। तो आज हम लोग कुछ सब्जेक्ट लेकर के उसको ड्रॉ करने वाले हैं और किस तरह से हम लोग Watercolor करेंगे वो सारा चीज़ देखेंगे। तो जब हम Watercolor स्टार्ट कर रहे हैं तो हम ज़्यादा टफ रेफरेंस लेकर के कभी प्रैक्टिस नहीं करेंगे, हम बेसिक छोटे-छोटे सब्जेक्ट लेकर के प्रैक्टिस करेंगे जिससे हम Watercolor को पहले स्टार्टिंग में समझ पाएँ। तो आज वैसे ही कुछ छोटे-छोटे सब्जेक्ट लेकर के स्टडी करने वाले हैं और उसका प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो Watercolor करने के लिए हमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम इन चीज़ों पर वीक है तो हमारा Watercolor परफेक्टली नहीं बन पाएगा। जब भी हम कुछ ड्राइंग बना रहे हैं तो हम लोग को उससे पहले स्टडी करने सीखना पड़ेगा। और स्टडी क्या चीज़ है, आइए इसको समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। तो चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हमारा पहला पॉइंट था स्टडी दी सब्जेक्ट, ओके। तो यहाँ पास हम लोग सब्जेक्ट को स्टडी करने वाले हैं सबसे पहले, क्योंकि जब भी हम किसी भी मीडियम से काम कर रहे हैं तो सबसे पहला काम आता है हमारा ड्राइंग का। जब हमारा ड्राइंग परफेक्ट होगा तभी हम अगला स्टेप की तरफ जा सकते हैं, और जब हमारा ड्राइंग परफेक्ट नहीं होगा तो फिर हम कितना भी उसमें मेहनत कर ले, एक्रेलिक कर रहे या Watercolor कर रहे, कितना भी मेहनत कर ले, वो परफेक्टली नहीं बन पाता है। तो यहाँ पास हमारा फंडामेंटल लेवल की जो चीज़ है उसको स्ट्रॉन्ग करना ज़रूरी है। तो यहाँ, यहाँ पास मैं एक छोटा सा सब्जेक्ट बना रहा हूँ, लाइक ह्यूमन फिगर मैं बना रहा हूँ। तो यहाँ पास कोई भी डिटेलिंग वर्क मैं नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल एक बेस तैयार कर रहा हूँ, ह्यूमन का शेप्स किस तरह का आता है वो चीज़ मैं यहाँ पास बस दिखा रहा हूँ पेपर पे। तो जब आप ये बेसिक चीज़ें समझोगे तब जा कर के आप डिटेलिंग वर्क भी इसमें डाल पाओगे ईजिली। तो इसीलिए बेसिक पहले इन चीज़ों पे आप काम कीजिए, इन चीज़ों पे आप प्रैक्टिस कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, उसके बाद आप नेक्स्ट लेवल की तरफ जाइए। तो यहाँ पास वही चीज़ मैं, अ, बेसिक जो हमारा शेप्स है वो एक बार में लाने की कोशिश कर रहा हूँ, और यहाँ पास हो सकता है परफेक्टली एक बार में ना बने, आपका ये परफेक्ट बनेगा प्रैक्टिस करते करते, क्योंकि कोई भी एक बार में परफेक्ट नहीं हो पाता है। और यहाँ पर नॉर्मल छोटा-छोटा आप मॉडल ले सकते हैं, या फिर आप कभी आउटडोर जा रहे हैं तो आउटडोर में फ़ोटो क्लिक कर लीजिए कोई भी ह्यूमन का और उसको ड्रॉ करने की कोशिश कीजिए। इससे क्या होगा कि आपका जो, अ, कोई भी सब्जेक्ट को कैसे आप पेपर में बनाओगे, उसका एंगल क्या है, वो सारा चीज़ आप समझ पाओगे। तो इसीलिए इस तरह के कुछ प्रैक्टिस कीजिए जिससे आपका Hand plus mind plus eye तीनों आपका ट्रेन हो पाए। जिस तरह से कोई न्यू क्रिकेटर फील्ड में आता है तो वो डायरेक्ट स्टेडियम में उसको नहीं भेजा जाता है, पहले उसको प्रैक्टिस करवाया जाता है, किस तरह से शॉट मारा जाता है, किस तरह से खेला जाता है, वो सारा चीज़ उनको प्रैक्टिस करवाया जाता है। उसी तरह से आर्ट में भी सेम आपको ये नॉर्मल प्रैक्टिस है। जब आप इस तरह के जो छोटे-छोटे प्रैक्टिस है उसमें मास्टरी कर लोगे तो आपको किसी भी तरह का जो हार्ड पेंटिंग्स होता है वो सारा चीज़ भी ईजी लगने लगेगा, क्योंकि आप बेसिक फंडामेंटल लेवल की सारी चीज़ों को अपने मेंटल लेवल पर आप स्ट्रॉन्ग कर चुके हो। तो जब ये सारा चीज़ स्ट्रॉन्ग रहेगा तो आप जब बिग लेवल के आर्टवर्क को बनाओगे तो यही बेसिक जो फंडामेंटल लेवल की चीज़ें हैं आपको उस समय हेल्प करेगी। लाइक जब आप बड़े आर्टवर्क को बनाओगे तो आप लाइन के थ्रू, लाइन के थ्रू जब ड्रॉ करते हो तो आप ईजिली उस चीज़ को ड्रॉ कर पाओगे। तो यहाँ पास हमारा बेसिक जो ड्राइंग है वो कंप्लीट है। तो अब चलते हैं हम लोग सेकेंड स्टेप की तरफ। तो उसके लिए मुझे चाहिए वाटर कलर और एक ब्रश। तो इसमें हमारा दूसरा पॉइंट है वैल्यू अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि जब भी हम कुछ ड्राइंग को बनाते हैं तो उसमें वैल्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि हम उसमें कितना डार्कनेस डालना है, कितना लाइटनेस डालना है, लाइट किधर से आ रहा है, डार्कनेस किधर है, जिसमें शैडो हमारा कहाँ बनेगा, हाईलाइट कहाँ बनेगा, वो सारा चीज़ को हम लोग को ध्यान में रखना पड़ता है। तो यहाँ पर जैसे कि मैं एक छोटा सा सब्जेक्ट बना रहा हूँ, तो यहाँ पास पहला मैं लाइट कलर डाला, लाइक मैंने लाइट ब्राउन कलर डाला उसके फेस के लिए, फिर उसमें जा कर के थोड़ा सा डार्क वैल्यू डाला ताकि मैं लाइट एंड डार्क को अलग कर पाऊँ। अगर मैं डायरेक्ट उसमें डार्क कलर डाल देता तो फिर लाइट कलर ऐड करने में प्रॉब्लम फेस करना पड़ता। तो वाटर कलर में ये बहुत बेसिक फंडामेंटल लेवल की चीज़ें हैं कि आपको इसमें लाइट टू डार्क की ओर जाना पड़ेगा। सेम स्केचिंग में भी जब आप पेंसिल वर्क करते हो तो पेंसिल में भी यही वर्क फॉलो होता है, लेकिन एक्रेलिक में जस्ट उल्टा हो जाता है, आपको डार्क से लाइट की ओर जाना पड़ता है। तो हर मीडियम का अलग-अलग आपका रूल रेगुलेशन होता है, उसको आपको समझना पड़ेगा। तो यहाँ पास बेसिक में कलर का कम यूज कर रहा हूँ और पानी का ज़्यादा यूज कर रहा हूँ, क्योंकि बेसिक जब इनिशियल लेवल के कोई आर्टिस्ट है वो वाटर कलर स्टार्ट करते हैं तो वो डायरेक्टली पानी का कम यूज करते हैं और कलर का ज़्यादा यूज करते हैं और बहुत टफ मीडियम लेकर के कभी-कभी ड्राइंग बनाने लग जाते हैं, जिससे उसको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो आप ये चीज़ को समझिए कि जब आप स्टार्ट कर रहे हो, कोई भी सब्जेक्ट को स्टार्ट कर रहे हो, कोई भी मीडियम से आप स्टार्ट कर रहे हो, तो आपको सबसे पहले बेसिक लेवल की चीज़ों को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब जा कर के आप धीरे-धीरे करके उसको थोड़ा सा टफ करते जाइए। आप डायरेक्ट टफ ले लेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ता है। जैसे आप डायरेक्ट एक पोर्ट्रेट बना रहे हो तो पोर्ट्रेट में आपको हर सब्जेक्ट को ध्यान देना, लाइक I को आपको अलग ध्यान देना पड़ेगा, नोज़ को अलग देना पड़ेगा, माउथ को अलग देना पड़ेगा और उसमें बहुत ज़्यादा डिटेलिंग वर्क करना पड़ेगा। लेकिन जब आप ऐसे छोटे-छोटे सब्जेक्ट लेकर करोगे तो आपको इसमें ज़्यादा डिटेल के बारे में नहीं सोचना है, बस आपको कलर चढ़ाना है और आप फ्लैट वैल्यू या फिर आपको लाइटनेस एंड डार्कनेस अलग अलग करने आ गया, उसमें हाईलाइट डालना आ गया, और ये छोटे छोटे चीज़ें आपको आ गया, तो आप किसी भी तरह का ड्राइंग आपको मिल जाए आप इजीली उस चीज़ को ड्रॉ कर पाओगे। तो यहाँ पर देखिए मैं या आई नोज जो मैं बना रहा हूँ उसमें ज़्यादा डिटेल ऐड नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं डिटेलिंग में जाऊँगा तो मैं बेसिक फंडामेंटल लेवल की चीज़ों को समझ ही नहीं पाऊँगा। तो इसीलिए आप इन सारी चीज़ों पे बेसिक जब स्टार्ट कर रहे हो तो इन सारी चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, आप बस वो फील लाने की कोशिश कीजिए। आप जो उस रेफरेंस से बना रहे हैं वैसे बस फील आना चाहिए वो ड्राइंग में, वो चीज़ आप लाने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा रेफरेंस है वो एग्जैक्टली रेफरेंस के जैसे दिखने लगा। आप आऊँ तो वाटर कलर में देखिए मैं ऐड कर रहा हूँ क्या, पहले लाइट कलर, क्योंकि मैं लाइट कलर यहाँ चढ़ा रहा हूँ तो फिर डार्कनेस मुझे ऐड करने में काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा। और यहाँ पास मैं जब ऊपर से उसमें कलर डालूंगा तो यहाँ पर वो स्प्रेड करेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर वाटर का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा दिया हूँ और जब मैं कलर उसमें चढ़ा रहा हूँ तो ऑटोमेटिक स्प्रेड कर रहा है। तो ये नियम आपको फॉलो करना पड़ेगा वाटर कलर में, तब आप किसी भी तरह के आर्टवर्क को ईजिली बना पाओगे। और वाटर कलर थोड़ा सा टफ मीडियम है, इसको कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जब आप ये चीज़ करने लगोगे डेली बेसिस पे तो आपको इस चीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने लगेगा, क्योंकि वाटर कलर बहुत ही मज़ेदार मीडियम है अगर आप इसको समझते हो तो। तो यहाँ पास हमारा जो कलर है वो चढ़ा चुके हैं। अब इसमें जो बॉडी में है वो कलर चढ़ाएंगे। तो यहाँ पास आपको डार्कनेस लाइटनेस को ध्यान में रखते हुए कलर चढ़ाना होगा और हर एक चीज़ों को आप समझिए। और जब आप इस तरह के प्रैक्टिस करोगे तो आपको ब्रश और हैंड पे कंट्रोल बढ़ेगा और आप किसी भी तरह के आर्टवर्क को ईजिली बना पाओगे। तो ऐसे बहुत सारे जो सब्जेक्ट है वो लेकर के आप प्रैक्टिस कीजिए, फिर देखिए आपके आर्टवर्क में कैसे धीरे धीरे सुधार आता जाएगा। और यहाँ पास एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आप कभी वाटर कलर कर रहे हो तो इसको ड्राई मत रखिएगा, थोड़ा सा आप इसको गीला रखिए ताकि आपको वाटर कलर करने में इजी हो। और ऐसे नहीं कि इसमें वाटर का ज़्यादा क्वांटिटी ले लिए, कलर का कम क्वांटिटी ले लिए, लिमिट में हर चीज़ आपका लिमिट में रहेगा। कितना आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि कितना कलर लेना चाहिए, कितना वाटर लेना चाहिए। जब ये अंडरस्टैंडिंग आपका बढ़ता है तो वाटर कलर ऑटोमेटिक आपका सुधरने लगता है। और ये कलर मिक्सिंग में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। जब आप एक्रेलिक में जाओगे तो यही बेसिक लेवल, जब आप चीप लेवल पर आप वाटर कलर जो कर रहे हो तो आपको वहाँ पास भी कलर मिक्सिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इसीलिए मैं ये रिकमेंड करूँगा कि पहले वाटर कलर को आप अच्छे से समझिए, उसके बाद एक्रेलिक में फिर से जाएंगे। तो यहाँ पास हमारा वाटर कलर तो डन है, लेकिन अब इसको हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू फिर से समझते हैं। जो मैंने प्रैक्टिस किया है वो सारा चीज़ आपको दिखाता हूँ। तो इसको ध्यान से देखिए, ये हमारा कुछ रेफरेंस है जिसको हम लोग कुछ प्रैक्टिस किए हैं। तो यहाँ पास एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि कभी भी हम कुछ भी ड्राइंग बना रहे हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको हम लोग को ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि हमारा लाइट एरिया, डार्क एरिया, उसके बाद हमारा शैडो, ये हाईलाइट, इन सारी चीज़ को ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप किसी भी मीडियम से काम कर रहे हैं तो इन सारी चीज़ों को जब आप अपने माइंड में रख करके बनाते हो कोई भी आर्टवर्क, तो आपका जो आर्टवर्क है बहुत ही परफेक्ट बनने वाला है। तो जैसे कि हमारा ये रेफरेंस है, ओके, तो अगर लाइट इस साइड से पड़ रहा है तो हमारा आगे का पार्ट थोड़ा सा लाइट होगा। तो पूरा लाइट के लिए मैं यहाँ पास वाइटनेस छोड़ दिया हूँ, उसके पीछे हमारा थोड़ा सा डार्क है, तो उसके लिए मैं यहाँ पास थोड़ा सा लाइट येलो टाइप का शेड मैं यहाँ पर दे दिया हूँ। उसके पीछे हमारा डार्क टोन आएगा जो हमारा शैडो एरिया होगा, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर डार्क एरिया दे दिया हूँ। तो ये सारा चीज़ को आपको समझना पड़ेगा किसी भी तरह के आर्टवर्क को बनाने के लिए। तो ये हमारा बेसिक लेवल की चीज़ें हो गया। अब चलते हैं हम लोग थोड़ा सा टफ मीडियम में कि लाइटनेस एंड डार्कनेस को कैसे समझेंगे। तो जैसे कि ये हमारा थोड़ा सा टफ मीडियम है, तो इसमें भी सेम नियम फॉलो होगा। जैसे कि हम लोग इसमें प्रैक्टिस किए थे, जो हाईलाइट है, शैडो है, लाइट एरिया, डार्क एरिया अलग किए थे, उसी तरह से सेम इसमें भी वही नियम फॉलो हुआ है। तो जब आप बेसिक लेवल की चीज़ों को समझोगे तब आप इस तरह के ड्राइंग को ईजिली बना पाओगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो लाइट इस साइड से पड़ रहा था, थोड़ा सा लाइट एरिया छोड़ दिया, उससे थोड़ा सा लाइट एरिया, उससे थोड़ा सा डार्क एरिया, शैडो एरिया, वो सारा चीज़ यहाँ पास मेंशन किया हो। तो सेम नियम सब में लागू होता है। आप जब इन सारी चीज़ों को समझते हो, इन सारी चीज़ों में अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, तो ऑटोमेटिक आप इस तरह के आर्टवर्क को भी ईजिली बना पाओगे।
तो I hope you enjoy this video. तो चलिए वीडियो को अभी क्लोज करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।